गाइस अटोगे 2D playlist गान्टिनू करते हुए पिछले वीडियो पे हमने ये वाला assignment किया था और आज हम ये वाले पूरा assignment को करेंगे तो इस वाले assignment पिछले वीडियो था इस वाले assignment पे ज्यादा था time हमारे layer बनाने के चक्कर में चला गया था इसलिए इस machine drawing को मैंने ज्यादा time नहीं दे पाया तो अगर आप layers के वारे में ज्यादा knowledge gain करना चाहते हैं कि layer को कैसे बनाते हैं और कैसे use करते हैं उसके बाद hatching, fetching यह सब तो उस पहले वाले वीडियो को देखो इस वीडियो के नीचे description पर first video वह layer बनाने वाला पिछला वाला वीडियो ही होगा तो वाला वीडियो आप देख सकते हो इस वाले वीडियो में मैं यहाँ पर layer बनाना नहीं सिखाऊंगा डायरेक्ट इस assignment को करूंगा मतलब इस machine drawing को करूंगा तो पहले हम यहाँ पर जो जितना भी गोल है वह सब ले लेंगे और हम layer में भी hatching पर है sorry हम हमें drawing पर होना चाहिए तो हम drawing layer पर आ गए उसके बाद हम यहाँ पर क्या करेंगे हम यहाँ पर जितने भी diameter है तो diamonds हैं यह सारे diamonds हैं हम देदेंगे तो यहाँ पर हम एक color choose कर लेते हैं नहीं तो समझाने में परेशा नहीं हो रहे है यहाँ पर जितना भी diamonds है उसा हम देदेंगे तो हम यहाँ पर circle के लिए C दबा के enter मार रहे है circle यहाँ पर कईब एक point कर रहे है तो point करने के बाद हम यहाँ पर fast diameter लेने के लिए D दबा के enter मारेंगे तो यह नॉर्मल circle diameter वाला circle में convert हो जाएगा उसके बाद 55 देके enter मार देंगे उसके बाद फिर से space दबाएंगे space दबाने के बाद यहाँ पर click करके उसके बाद हमें 90 वाला diameter चाहिए D दबा के enter मारो sorry, S दबा दिया D दबा के enter मारो उसके बाद यहाँ पर 90 दबा के enter मारो काम खत्म उसके बाद फिर से space दबाओ space दबाने से यह पर छूओ center point मिल जाएगा center point पर click करके यहाँ पर D दबा के enter मारो 120 लेकर enter मारो तो तीसरा circle भी complete फिर से space दबा के center point से मैं यहाँ पर D दबा के enter मार रहा हूं उसके बाद 132 दबा के enter बड़ा वाला भी complete हो गया उसके बाद हम क्या करेंगे उसके बाद हम यहाँ पर और दो circle हम छूड़ गये उसके बाद हम चूड़ ऑला circle है यहाँ पर फिर से दबा के enter मारो इसके बाद हम यहाँ पर जोड़ा चीज जो है वाला चीज करेंगे यहाँ पर Center से हाइट कितना है? 80 तो हम यहाँ पर Center Point कैसे लेंगे Center Point लेने के लिए सेंटर पॉंट लेने से पहले हम चारो गोल पहले कर लेते हैं तो उसके लिए हम यहाँ पर फिर से सी दबा के एंटर मारेंगे आटो कैट पर एक बार क्लिक करो सी दबा के एंटर मारेंगे उसके उसके बाद यहां सका क्वाडरेंट देखेंगे कौन सा हाई ही सर्कल यहां प तो 25 बला सरकल लेंगे उसके बाद हम इसका एरे कर देंगे इसको यहाँ पर क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद ए आर दवा के एक सेकंट ए आर दवा के एंटर मारो एंटर मारो एंटर मारो एंटर मारो पोलार एरे लेना है तो पोलार एरे पर क्लिक करो क्लिक करने के बाद यहां पर सेंटर पॉइंट लेना है यहां पर चूकर सेंटर पॉइंट पर क्लिक करें रखा है यहां पर एरे आ हम यहाँ पर सेंटर लाइन वाले लेयर पर चलते हैं उसके बाद हम यहाँ पर क्या करेंगे उसके बाद हम यहाँ पर सेंटर लाइन ऑटोकेट 2022 के बाद 2020 के बाद का ऑटोकेट है मैंने बोला था कि एक अपडेट आ चुका है एनोकेट पर जाने के बाद सेंटर पर आने के क्या करना एक सिंटर को by एक सब्सक्राइब में सब्सक्राइब мख्रें मारेख करें कोकुट करना यहांतो ப इसके पारी जिल्म अब तुम बोलोगे ए जो line था ए तो हमने drawing वाले layer के उपर किया था पर ए जो हमने match property किया ना तो ए भी automatic centerline वाले layer के अंदर convert हो गया ओके shift हो गया ए चीज मैंने पिछले वीडियो में बहुत अच्छी तरह से समझाया था नहीं तो layer का तो गड़बड हो जाएगा मैं मुझे भी जब सीखा था autocad कुछ सा कुछ दिनों पहले तब कुछ महीनों पहले मैं भी एक student हुए mechanical engineering second year का student हुए तो यहां पर मुझे भी doubt हुआ था एक ऐसे हो सकता है उसके बाद मैं मैंने खुद से try किया तब देखा कि यह जो लाइन मैंने match property की यह भी center line जिस layer पर है उस पर shift हो गया तो मैं फिलाल इसको दबा के एंटर मारो मैं spelling गलत टाइब का देता हूं ओके ओ डीडी दवा दिया ओ एफेप दबा के एंटर मारो उसके बाद ऊपर हम कितना लेंगे ऊपर हम 18 लेंगे 18 दबा के इंटर मारो ओके उसके बाद यहां पर एक बार क्लिक करना जो मैं हमें से भूल जाता हूँ सब्सक्रान पर ऐब करेंगे यहां पर होका स्वारी सेंटर लाइन को छोड़ दो इसको ट्रिम पुरा लाइन इसको select करके delete मारो या erase भी कर दो तुम्हारी मर्जी उसके बाद यहां पर यहां पर यहां पर ट्रीम और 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 यहां पर ट्रीम से हमें कोई वास्ता नहीं है उसके बाद हम इसको select करेंगे select नहीं को भी ट्रीम कर दूंगा तो देखो यह पूरा पाट हमां कंप्लीट हो गया उसके बाद अंदर का तो साइध पूरा ही कंप्लीट हो गया अच्छा यहां पर मैं क्या करूंगा यहां पर नए सेक्षेल लेने के लिए हम इस लाइन को और थोड़ा बढ़ा देते हैं और यहां लाइन डेप्थ को थोड़ा सा बढ़ा लेंगे ओके ऐसे बढ़ा लेंगे तो यहां पर समझ में आएगा कि यही सेक्षेन को हम इस तरफ बढ़ा करके दिखाएंगे तो हम यहां पर लीडर ले ले लेते हैं यहां पर आनोटेट पर जाने के बाद यहां पर लीडर का उप और इधर देखो यहाँ पर ऐसा कुछ नीचे आया है उसके बाद यहाँ पर है तो मैं ऐसे क्या करूँगा एल दवा के इंटर मारूगा इसके बाद इसको छोड़ दो और इसको भी तुम यहाँ पर डेबल क्लिक करके यहाँ पर रेड कलर कर सकते हो इसको पहले सिलेट करो सिलेट करने के बाद यहाँ पर तुम इसको क्लिक करके रेड कलर कर लो और इसको बोल्ड भी कर सकते हो तो उसके बाद छोड़ दो और अग पर हमारा एक काम हो गया उसके बाद हम क्या करेंगे उसके बाद हम रे लिएंगे पहले हम पर होम पर जाने के उसके बाद यहां पर क्लिक करके इस तरह अब लेलो फिर से स्पेस दबाओ एक सेकर एसकेप दबाओ फिर से स्पेस दबाओ रे लेलो यहां पर क्लिक करके इधत दबाओ रे हो गया उसके बाद एसकेप दबाओ फिर से स्पेस दबाओ स्पेस दबाने के बाद यहां पर यहाँ से भी एक है किलिक करके सब्सक्राइस और प्राइब हो इसको हिणीज फिर से.. सब्सक्राइस दबले डिल्द यहाँ उपैस निचे लाइने के बाइब गए नीचे अकम होगे होगे सब्सक्राइब यहां पर और यहां पर एक लेना एक टूल लेंगे यहां पर मैण ठीकने से 40 एक फोट्टी के एक यहां पर AutoCAD पर क्लिक करो, O, A5 दोबाक एंटर मारो, offset इधर हम कितना लेंगे, 40, 40 रहा के एंटर मारो, ओके, तो क्लिक करो, काम ख़तम, इसके अंदर हमारा पूरा ड्रॉइंग होगा, तो बाकी सब trim कर दो, TR, double enter कर दो, तो उसके बाद यहां पर trim कर दो, और इधर रहने दो, इधर रहने दो, बाद में हम इसका line change कर देंगे, उसके बाद हम यहां पर क्या करेंगे, उसके बाद हम यहां पर और भी बहुत सारा offset लेना है, offset कैसे लेना है, यहां पर इसको क्लिक करो, क्लिक करने के बाद, दबाँ केंटर मारो ऊपर देखा 30 डिगरी एक offset है 30 दबाँ केंटर मारूंगा उसके बाद क्लिक करूंगा उसके बाद यहां इतना यह जो थीकनेस है तो चूछा सा थीकनेस यहां पर 20 का यहांसे यहां से हम 2 का एक offset ले लेंगे हाँ 2 का ही ले लेंगे 2 दबा के enter मारेंगे तो यहां पर offset हो जाएगा उसके बाद यहां से भी 2 दबा के enter मारेंगे तो offset हो जाएगा काम खतम और यहां पर कुछ भी नहीं है हाँ कुछ भी नहीं है तो उसके बाद यह जो centerline है, इस centerline को हम यहां पर बड़ा देंगे, एरा है यहां पर आ गया, उसके बाद हमें सब trim करना होगा, देख देख कर, tr double enter करो, और देख देख कर, trim करो, मतलब गलती मत करना, यहां पर हम क्या करेंगे, इसको तो छोड़ी दो, इसको यहां पर trim करो, यह तो पूरा यहां से, उसके बाद हम यहां पर centerline है, तो centerline के नीचे, इस पार की कोई जरूरत नहीं है, centerline के नीचे, यहां पर 30 का जरूरत है, मतलब इस line की यहां पर कोई जरूरत नहीं है, अच्छा, sorry, इस line से, इस line से, नीचे की कोई जरूरत नहीं है, यहां पर भी क अंदर की जरूरत नहीं है और अबाद या इस गैप के अंदर धिelsंटर नहीं है AAA कि उसके बाद हम थे एपर उसके बाद आप पर उसके बाहिए इ स्पीन जरुरत नहीं है इसल यहां पर इसको center line में convert कर देंगे, फिलाल तो पहले इसको हम trim कर देते हैं, उसके बाद हमें यहां पर एक छोटा सा कुछ offset type का है, यहां पर इस center line से हमें इसकी भी ज़रुरत नहीं है, इसके बाद हम क्या करेंगे, यहां से एक रे लेंगे, और यहां पर यहां से एक रे लेंगे, यहां पर डे ले करने के बाद यहाँ पर इसको trim कर दो काम खतम उसके बाद हमीं क्या करना है उसके बाद इसका नीचे भी एक रेय लेना था इसका नीचे यहां से lin ले सकते हो पर यहां फिर इसका offset भी ले सकते हो मैं इसका OFF दबाके enter मारता हूं, नीचे की त़राब इसका डायमेटर कितना था, 25 दबाके enter मारता हूं, तो देखो, यहाँपे offset आ गया, यहां पर offset आ गया, offset इस goal के नीचे से ही आ गया, उसे बाद हमारे यहां पर साइद, trim command, tr, double enter करेंगे, trim करेंगे, उसके बाद यहां उपर, इसको भी trim कर दो, कोई जरूरत नहीं है, और इसको भी trim कर दो, और यहां पर उपर भी trim कर दो, अब एकदम यहां पर final काम हो चुका ह अच्छा, यहां पर और एक चीज है, और यहां पर देखो, फिर से 1 to 100 वाला चीज है, यहां पर पूरा distance किसना था, 40 था, 40 by 100, कितना होगा, 0.4, तो यहां पर 0.4 का एक offset लेना पड़ेगा, यहां पर हम इसको click करेंगे, इसको पहले trim कर दो, tr, double enter कर दो, इसको trim कर दो, कोई भी line हमें नहीं चाहिए, यहां पर सारे line ही trim कर दो, ओके, तो फिलाल, यहां पर जरूरत नहीं है, तो क्यूं रखे, इसका oraz का Mater, काम फ़तम, और अगर सारे line को select कर दो всё select करके, यहां पर erase कर सकते हो, या delete भी कर सकते हो, इसको मैं select करता हूँ और इसको भी select करता हूँ उसके बाद erase मारो या delete मारो साब सुत्रा हो गया उसके बाद हम जो कह रहे थे अभी इस line को select करूँगा select करने के बाद oaff दबा के offset लूँगा offset लेने के बाद नीचे के तरफ यहाँ पर 0.4 का एक offset लेना है इसके बाद हम क्या करेंगे यहाँ पर जो ऊपर का चुलाइन है इसको लेकर delete कर देंगे तो यहाँ पर slope type का हो गया जैसा यहाँ पर assignment पर दिखा रहा है उसके बाद हम एक line tool लेंगे AL दबा के enter मारेंगे line tool लेंगे line tool लेने के बाद इस point से इस point से इस point पर cross कर देंगे इस part की कोई जरुरत नहीं है और इस part को भी कोई जरुरत नहीं है और इस part को भी कोई जरुरत नहीं है और इस part को भी कोई जरुरत नहीं है यहांपर यहांपर यह वाला line है यहांपर भी एक offset है और यही पार नो कसी गना है तो यहांपर हम क्या करेंगे एक offset की ओप्सेट मारांगे oneòng देंगे। बाहर की कैणक तरह कर देंगे तो offset हो जाएगा टूटा हुए है इसको जोड़ांगे कयो से escape दबा के एक्स दबा के enter मारो extend command है उसके बाद यहाँ पर click करो यहाँ पर click करो देख़े ही जुट जाएगा ओके हम दूसरी तरह से दिख रहे हैं यहाँ पर जो यह 2 mm का है यहाँ पर वही 2 mm का है और यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ चीज है और उसके बाद मैं यहाँ पर यहाँ कोई भी यहाँ पर fillet नहीं दिया है पर तुम्हें क्या बोला था इस drawing को करने के time हम हर कोने में fillet दिये थे 1 mm radius का तो तुम fillet दे दे ना फिलाल मैं यहाँ पर fillet देने नहीं जाओंगा बहुत time waste होगा फिलाल मैं यहाँ पर hatching दे देता हूँ hatching देने के लिए हम यहाँ पर अपना layers change करेंगे hatching हमारा layers ready है यहाँ पर hatching वाला layers को click करेंगे click करने के बाद हम यहाँ पर hatch पर click करने के बाद यहाँ पर देखो हम यहाँ पर hatching pattern hatching pattern को हम कौन से लेंगे यह वाला लेते हैं, यह वाला लेने के बाद यहाँ पर click करेंगे और यहाँ पर click करेंगे, काम खतम और अगर तुम हमारा hatching pattern और भी मतलब पास पास लियाना चाहते हो, तो यहाँ पर इसको हम पीछले वीडियो पर 75 कर दिये थे, 75 कर दिये थे उसके बाद अगर तुम इसको color करना चाहते हो और भी prominent करना चाहते हो तो यहाँ उपर तुम ऐसा कुछ color भी रह सकते हो, या हलका भी रख सकते हो तो dark ही लेता हूँ, तो इसके बाद हमारा hatching भी complete हो गया hatching layer के अंदर, उसके बाद हम यहाँ पर dimension layer के अंदर जाना होगा तो layer के अंदर जाएंगे, उसके बाद हम dimension layer के अंदर जाएंगे dimension layer के अंदर जाएंगे, dimension layer के अंदर जाने के बाद हम यहाँ पर सारे का dimension देंगे यहाँ पर dimension देने कघा यहाँ पर है है यहाँ पर linear dimension तुम तो मैं एक linear और बागी सब्सक्रारा radius अंच हों यहाँ पर मैं अगर यहाँ पर बॉक्स यहाँ पर किलिक करूंगा यहीं पूरा है 132MB stan public 6.930 पर test option on हो जएगा यहां पर तुम्हें देखना होगा insert के अंदर symbol के अंदर diameter ऋ हरा लाएक option ॐसको क्लिक करो तो देख इसका समने diameter दामेटर कशोटा हो जाएगा था जबात इसको छोटा कैसे करोगे यहां पर दबाएंटर मारो तो मैं एक बात कह यहां पर D दबाने से जो भी एडिट करोगे ना तो इस टेंपरेट के आंदर जितना भी इमेजे सब पर अप्लाई हो जाएगा अगर तुम इंडिविजुएली किसी का छोटा करना चाहते हो तो उसको सिलेट करके चैना से डिविजुएली सिर्फ इसी का दामेंजसे चोटा होगा और चैना पर लीडर वले उप्सें को बढ़ा करने के टाइम मैंने दिखा ग्शिए गांपर यहां पर जाने पर जाने के बादके इंदर आने के बाद यहां पर उप दिखा है इसको तुम 3 कर दो, 3 करके ओके मार दो, उसके बाद close कर दो, अब देखो है, थोड़ा सा matching सा हो गया है, तो इस तरह से तुम dimension देना, और यहाँ पर एक चीज दिखाना बहुत important हो जाता है, यहाँ पर देखो, यहाँ पर dimension दिया हुए, एक तरब है, और दूसरी तरब यहाँ है, यहाँ से, ओके यह दूसरी तरब नहीं है, तो हम एक कैसे करेंगे, और एक चीज यहाँ पर, देखो, यहाँ पर dimension सीधा line दिया है, उस सीधा line को खींच कर, यहाँ पर dimension कैसे दिया है, यह दोनों चीज आपको जानना थोड़ा सा ज़रूरी हो जाता है, और इसको हम कैस को क्लिए करेंगे और यहां पर इस लैंड को क्लिए करके देखो आगे यहां पर देखो एटि को करके ओफ कर दे और मैंने डायमेटर देने का सिंबल कैसे दो तो मैं कुछ देर पहले दिखाई दिया था हो दिया उसके बाद यहां पर जो खीच कर इधर जो लिखा यहां पर जो खीच कर यहां पर एट लिखा है उसके ऊपर साइद यहां पर tolerance वागे रहे है अगर आप mechanical engineer हो तो यह सब आप आपको पता है अगर okay सब कैसे लिखना है हम बात में दिखाएंगे फिलाल हम एक ऐसे लिखाए दिखा देते हैं यहां पर हम यहां पर फिर से वह linear वाला dimension लेंगे उसके बाद यहां पर click कर यहां पर क्लिक करेंगे स्वारी गलत आध्यें कर dużo सपेस दवागे यहां पर कलिक करेंगे करने से देखो यहां पर एट दीखर है ना इस यहां पर क्लिक करो यहां पर क्लिक करेंगे यह हाँ बढ़ देखो अधिया Оριदेखो लिड़ार इसके बाद यहां पर सकुछ दबाद्येट्य इस अंदर वाले का, इस अंधर वाले का diameter है, यहाँ पर 30, और उसके बाद हम यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर कुछ leaders है, यहाँ पर यह लिखा कैसे लिखोगी, क्योंकि तुम्हें पता ही होगा, क्योंकि तुम मेरे प्लेइलिस्ट को continue करा रहे है, तुम्हें यहां पर फिर से तुम डायमेटर ले लो, यहां पर डायमेटर ही लिया हुआ है, उसके बाद तुम क्या करना, यहां पर इसको क्लिक करना, क्लिक करने से यहां पर डायमेंशन तो आ जागा है, यहां पर डाबल क्लिक करना, डाबल क्लिक करने से स्टेक्स्ट मोड पर हम यहां पर देखो यहां पर अगर ऐसा कुछ लिखना हो यहां पर एरो देने के बाद यहां पर ऐसा कुछ लिखना है तो तुम यहां पर क्या करोगे तो हमें लीडर का ओप्सन चाहिए तो लीडर वाले ओप्सन लेने के लिए हमें लीडर वाले लियार पर जाना होगा पहले यहां पर leaders वले layer है कुछ text लिखने के लिए तो यहां पर हम leader annotate पर जाएंगे यहां पर भी leader है और home पर भी leader है यह लोगों ध्यान से लग रहे हैं यहाद रगने यहां पर click करोगे click करने के बाद यहां पर इस line को click कर गए बाहर की तरह बलाओगे यहां पर देखो और is to 100 देखा एक बाहर क्लिक कर दो बहुत ही छोटा है इसको एक बाद select करो select करने के बाद control प्लस वान दबाओ फिर से मैं दिखा दे रहा हूं करने के बाद देखो यहां पर फिर से text mode on होगा tap er के उसके बाद बाहर क्लिक कर देना तो यह हमारा drawing लगवा complete हो चुका है और इस तरह से तुम फूरा यहां पर distance दे सकते हो और यहां पर डायमेंस देने में कोई भी problem हो रही है तो मेरे इस playlist का fast 3-4 वीडियो देखो तो यह यहां पर तुम वही बड़े layer पर रहना यहां पर leader बड़े layer पर ही रहना text लिखने के लिए मैं इसको बनाया हूँ उसके बाद मैं text बाला option लोगा यहां पर text बाला option मैं single line लेता हूँ single line लेने के बाद यहां से click करके इधर ले आके उसके बाद 0 दबाके enter मारूंगा उसके दबा देता हूँ उसके बाद यह तो बहुत बड़ा हो गया इसको छोटा कैसे करो कि ओही प्रोसेस है control plus one control plus one दबा के यहां उपर text height बहुत ज्यादा है इसको तुम 10 करके okay मारो उसके बाद देखो चोटा हो जाएगा इसको बाद इसको पाकड के इसको उपर की तरह उठा क्रोस करने के बाद यहां पर जैसा लिखा है ऐसा कर दो काम खतम इसके बाद यहां पर हमने लियर वाले का सब कुछ लपडा किया है यहां पर हमारा फाइदा किया हुआ यहां पर अगर मैं इस टेक्स्ट वाले लियर को उप कर दूंगा तो देखो यहां पर turn of the current leader अप कर बात you read your तो अच्छी बात है फिर से हम इस leader option को on कर देंगे ya फिर अगर dimension के बागेर देखना चाता है तो इसको click करूंगा dimension चला गया यहांपर leader भी चला गया कि leader भी चला गया उसके बाद अगर चाहो तो यहांपर centra line है यह भी चला गया तो एकदम fresh image देख पाएगा अगर कोई hatching को भी hatching के बीना देखना चाहते है hatching को भी cross कर दो तो इस तरह से हमारा पूरा जो है ओ है और सब्सक्राइब यहाँ पर साइध एक dotted line है तो dotted line तुम्हें तो पता ही है आज नहीं पता है तो मैं एक बार बता देता हूँ यहाँ पर मैं hidden lines के अंदर जाओंगा hidden lines के अंदर जाने के बाद यहाँ पर एल दबाख enter मारूंगा ओके उसके बाद इसको क्लिक करके इधर लिया के यहाँ पर छोड़ दूँगा अगर hidden line एस सब कैसे किया है अगर नहीं पता तो इससे पीछले वाला वीडियो देखो नीचे मैं उस वीडियो का लिंक दे दूँगा और उसके नीचे मैं इस प्ले लिश्ट का भी लिंक दे दूँगा तो आज के लिए बाई बाई गाई